Welcome back, स्वागत है आपको अपने YouTube channel TECHINCAL WASIM। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं 2022 में आप अपने new voter id card के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो। मैं आपको इस वीडियो में फुल प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि आप अपने new voter id card के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आना होगा आपको अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा voter portal E C I dot G O V dot in. ये सर्च करने के बाद आपके सामने जो पहली वेबसाइट आएगी home voter portal election commission of India, इस वेबसाइट का जो लिंक होगा वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आपको ये जो पहले वेबसाइट आएगा ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ से क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना होगा। अगर आप पहली बार आ रहे हो इस साइट पे तो आपको पहले यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डालनी होगी। ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पे आपको डालना होगा अपना मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद वेरीफाई पे वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एक पासवर्ड सेट करना होगा। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे एक सोल्यूशन मिलेगा तो आपको वो डालना होगा 24। ये सोल्यूशन डालने के बाद आपको यहाँ पे वी हैव आवर टर्म्स इस पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद इस पे क्लिक करने के बाद आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना होगा। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा वेलकम टू voter portal, तो आपको यहाँ पे वेलकम पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको एंटर करना होगा अपना नेम और उसके बाद यहाँ पे आपको डालना होगा अपना सरनेम। सरनेम डालने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी स्टेट। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना जेंडर। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ गए। यहाँ से आप न्यू voter ID card के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, यहाँ से आप करेक्शन भी कर सकते हो। अगर आप अदर प्लेसेस में शिफ्ट हो गए तो आप यहाँ से शिफ्ट भी कर सकते हो, या आपको अगर डिलीट करना होगा अपना voter id card तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। तो हमें पहले अप्लाई करना है न्यू voter id card के लिए, तो आपको यहाँ से न्यू voter id card पे क्लिक करना होगा। न्यू voter id card पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डिस्प्ले शो हो जाएगा। उसके बाद आपको लेट स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। लेट स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर आपने पहले ऑलरेडी voter id card के लिए अप्लाई कर रखा है तो आप पहले ऑप्शन के साथ जा सकते हो। अगर आप फ्रेश हो तो आपको यहाँ पे yes I am applying for first time पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर आप इंडियन सिटीजन के हो तो आपको यहाँ पे इंडियन सिटीजन पे क्लिक करना है। के बाद आपको एक ऑप्शन आ रहा है सेव एंड कंटिन्यू, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। पहले आपको यहाँ पे डालना होगा अपना विलेज का नाम या टाउन का नाम। उसके बाद आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी स्टेट या यूटी। सिलेक्ट करने के बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपना डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना date of birth year select करना होगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ ईयर होगा। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना मंथ। उसके बाद आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी डेट। डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको आना होगा नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा अपना डॉक्यूमेंट। यहाँ से आप अपनी बर्थ सर्टिफिकेट सेलेक्ट कर सकते हो, पैन कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो, आधार कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो, या सर्टिफिकेट ऑफ क्लास टेंथ या अलेवेंथ या ट्वेल्थ, जो भी बोर्ड की आपके पास सर्टिफिकेट होगी वो सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ आधार कार्ड। उसके बाद आपको उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा अपना डॉक्यूमेंट जो आप अपलोड करना चाहते हो। तो यहाँ से आप अपना document JPG, PNG, PDF format में अपलोड कर सकते हो। फाइल का जो साइज़ रहेगा वो मैक्सिमम टू एमबी का रहेगा। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट फाइल टू अपलोड पे क्लिक करना होगा। सिलेक्ट फाइल टू अपलोड पे क्लिक करने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा, जो भी होगा। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपना फ़ोटो अपलोड करना होगा। आपका जो फ़ोटो का साइज़ है वो मैक्सिमम 200 के बी रहेगा। तो यहाँ से आप अपना जेपीजी, जेपीईजी फॉर्मेट में अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा अपलोड पिक्चर पे। अपलोड पिक्चर पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर देंगे। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप के लिए बोलेगा, तो आप अपना फ़ोटो अच्छे से क्रॉप करके सेलेक्ट कर सकते हो। क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना होगा। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा well done, your profile picture has been uploaded. आपका जो फोटो है वो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको अगर कोई डिसेबिलिटी होगी तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, अगर नहीं होगी तो आपको यहाँ पे नो डिसेबिलिटी पे क्लिक करना है। नो डिसेबिलिटी पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपने फैमिली मेंबर जो ऐड करना चाहते हो अपने साथ, जैसे अपना बाप का नाम ऐड करना चाहते हो या अपने मदर्स का नाम ऐड करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। अगर उनका किसी का वोटर आईडी नंबर इशू हुआ है तो आप यहाँ से वोटर आईडी नंबर डाल सकते हो। अगर इशू नहीं हुआ है तो आप यहाँ से इसे छोड़ के जा सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा रिलेटिव नेम, जो भी आपके फादर का नेम होगा यहाँ से आपको वो सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डालना होगा सुरनेम अपने रिलेटिव का। सुरनेम डालने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा रिलेशन टाइप, जो भी आपका रिलेशन टाइप होगा, फादर होगा, मदर होगा या अदर होगा, तो आप यहाँ से वो सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डालना होगा अपना हाउस नंबर। हाउस नंबर डालने के बाद यहाँ से आपको डालना होगा अपना एड्रेस, स्ट्रीट, एरिया, लोकलिटी, जो भी आपका होगा। उसके बाद यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा अपना post office name. Post office select करने के बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपना विलेज। विलेज सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से एरिया टाइप सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका होगा, सिटी होगा, टाउन होगा, विलेज होगा, वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको डालना होगा अपना पिन कोड। पिन कोड डालने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ से फाइंड करनी होगी अपनी कंस्टिट्यूएंसी। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी होगी अपनी स्टेट या यूटी। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना डिस्ट्रिक्ट, जो भी होगा आपका डिस्ट्रिक्ट। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी होगी असेंबली कंस्टिट्यूएंसी। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा अपना एड्रेस प्रूफ।
यहाँ से आपको अपना एड्रेस प्रूफ डालना होगा। आप यहाँ से अपना राशन कार्ड भी डाल सकते हो, जो भी आपको यहाँ से अवेलेबल होगा आपका एड्रेस प्रूफ वो डाल सकते हो। जैसे मैं डाल रहा हूँ राशन कार्ड, तो आपको राशन कार्ड सेलेक्ट करना होगा। राशन कार्ड सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको सिलेक्ट फाइल टू अपलोड पे क्लिक करना होगा। यहाँ से आप अपना JPG, PNG, PDF format में अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा सिलेक्ट टू अपलोड पे। सिलेक्ट टू अपलोड पे आपको सिलेक्ट करना होगा जो भी आपका डॉक्यूमेंट होगा वो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको सिलेक्ट करना है save and continue. Save and continue पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना ईयर सेलेक्ट करना है कि आप कब से अपनी जगह पे यहाँ रह रहे हो। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना ईयर। ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपको सिलेक्ट करना होगा अपना मंथ। मंथ सेलेक्ट करने के बाद आपको आ जाना है नीचे। के बाद आपको यहाँ से जर्नल डिक्लेरेशन सेलेक्ट करनी होगी। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा अपना प्लेस, जो भी आपका प्लेस रहेगा जहाँ से आप अप्लाई कर रहे हो voter id card के लिए। उसके बाद यहाँ से आपको डालना होगा एप्लीकेंट का नाम, जिसका भी आप new voter ID card के लिए अप्लाई कर, कर रहे हो, जिसका भी आप new voter ID card के लिए अप्लाई कर रहे हो। नेम डालने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पूरी डिटेल शो हो जाएगी जो भी आपने फिल की होगी। तो आपको यहाँ से अपनी डिटेल्स चेक कर लेनी है।
अपनी डिटेल्स चेक करने के बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको अगर अपनी डिटेल्स ठीक होंगी तो आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। अगर डिटेल्स एडिट करनी होगी तो आपको साइड पे ऑप्शन आ रहा है एडिट डिटेल्स का। सबमिट फॉर्म करने के बाद आपको एक मैसेज शो होगा, congratulation you have submitted your application successfully. उसके बाद आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे एक रेफरेंस कोड भेज दिया जाएगा, आप उससे अपना voter ID card download कर सकते हो। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, नीचे कमेंट कर देना कि अगर आपको कोई भी डाउट होगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.